रीजन क्या है? नहीं जा सकते। हम वहाँ मंदिर जाना चाहते हैं, अलाउ नहीं है। मंदिर में अलाउ नहीं है हमें।
अभी तीन बजे के बाद अलाउ
नहीं नहीं, आप बताइए, मंदिर में अलाउ नहीं है।
you are allowed.
But why am I not allowed to go?
तीन बजे के बाद।
What crime have I committed not to go to mandir? नहीं, मैंने क्या मैंने क्या गलती की कि मैं मंदिर नहीं जा सकता? नहीं नहीं बताइए, नहीं नहीं मुझसे बात कीजिए प्लीज। मैंने क्या मैंने आपने परमिशन दिया मुझे।
मजिस्ट्रेट ऑर्डर है, आप
नहीं नहीं, आप मुझसे बात कीजिए। आपने परमिशन दिया, उन्होंने मुझे इनवाइट किया, मैं हाथ मैं वहां हाथ जोड़ने जा रहा हूँ, मंदिर देखना चाहता हूँ, हाथ जोड़ना चाहता हूँ।
आपको तीन बजे तीन बजे बुलाया
मैंने क्या गलती की है? आप मुझे बताइए, मुझे बताइए मैंने गलती क्या की है? बुलाइए।
हमको मंदिर दर्शन कर दे दीजिए। हम थान को जाना चाहते हैं, हम थान में देखना चाहते हैं, थान पर अपना दर्शन करना चाहते हैं। थान में जो हमारी भक्ति है।
ब्रदर बुला लो।
नहीं लगाएंगे, नहीं लगाएंगे।
हमें हमें इनवाइट किया गया, हमें वहां इनवाइट किया गया। अब एडमिनिस्ट्रेशन कह रहा है नहीं जा सकते हैं, तो मैं पूछ रहा हूँ क्यों नहीं जा सकते हैं, क्या गलती की है मैंने? मैं बस हाथ जोड़ने जाना चाहता हूँ, रिस्पेक्ट पे करना चाहता हूँ। मेरे रास्ते में इनवाइट किया है, बट ये अलाउ नहीं कर रहे हैं। बुला लीजिए उनको।
बस बस यही रखिए।
नहीं, अब देख रहे हैं, बस मैं कारण पूछ रहा हूँ,
माजुली भी हम गए थे, थोड़ा साइड दे दो मिनिस्टर साहब आ रहे हैं।
राहुल जी, कल हमला भी हुआ आपके काफिले पर, प्रदेश अध्यक्ष की पिटाई हुई और आज जिस तरीके से परमिशन नहीं दी जा रही है, इसके पीछे आपको क्या कारण नजर आता है?
पता नहीं।
पूरी यात्रा आपकी भारत जोड़ो पार्ट वन जो हुई, कहीं कोई विरोध नहीं हुआ, इस तरीके का नजारा नहीं देखने को मिला, लेकिन जो आप असम में झेल रहे हैं।
ये आप इनसे पूछिए भैया, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं?
মই ইয়াত চাই মাজত য'ত মিডিয়া গাল আছে তাৰ মাজতে
भैया बुला लीजिए ना उनको, बुला लीजिए।
ইয়াত ছাৰ, ইয়াত আছো sir.
No, I was invited. I was invited there. Uh, they sent me an invitation.
এই অকণমান এই অকণমান চাইড এটা দিবা, Magistrate आ रहा है।
I want to go there.
मंदिर तो हर कोई जा सकता है, मंदिर जाने से क्यों रोक रहे हो?
पता नहीं, मैं क्या पूछिए।
नहीं नहीं, अरे यहाँ हाथ और किसका है?
मंदिर जाने से क्यों रोक रहे हो?
ग्यारह तारीख को हमें इन्विटेशन मिला था।
ৰাস্তাটো খুলি দিয়া, এডিচি আহি আছে না, ৰাস্তাৰ মানুহ উলিয়াই দিয়া, এডিচি साहब আহি আছে।
राहुल जी क्यों लगता है क्यों रोका जा रहा है आपको? राहुल जी क्यों लगता है क्यों रोका जा रहा है?
पता नहीं, शायद आज सिर्फ एक व्यक्ति मंदिर में जा सकता है।
मंदिर में तो दर्शन सब कर सकते हैं।
एडीसी আহি আছে। असम में इस तरह ऐसा क्यों हो रहा है?
बुला लीजिए भैया।
सरकार का कहना था कि जो जहां है वहीं से मंदिर जा सकता है, नजदीक के मंदिर में, तो अपने ही वायदे से सरकार क्यों मुकर रही है फिर? भाई सरकार ने कहा था कि जो जहां है वहां से मंदिर जा सकते हैं। रेणु जी, सरकार ने कहा था, सरकार ट्रस्ट ऑलरेडी सेड जो जहां है वहां से नजदीक के टेम्पल जा सकता है।
बिल्कुल।
तो why not you are going to temple?
Why you are being stopped?
हम जाने की कोशिश कर रहे हैं।
Sir, why are you being stopped?
दिया, बुलाया है, इनवाइट किया है।
Now they are telling you cannot go there. Why? What is the reason?
पीछे नारे भी लग रहे, क्या लगता है bharat jodo nyay yatra से?
अजय सर, ये लाइव आउटपुट है ना, लाइव आउटपुट है ना?
मैं बुला लीजिए।
ओके ओके, बाइट बाइट हुई राहुल गांधी की।
हाथ मिला के क्या करना यार, सर काम कर तुमको यार।
कौन
हाथ पीछे दिया, हाथ मिलाने के लिए आए आप यहाँ पे।
मैं आपको एक चीज कह दूं, ग्यारह तारीख को राहुल जी को परमिशन दिया गया था कि वो बोर्दोवा थान जा सकते हैं।
सुनो सुनो सुनो।
ये एक ऐतिहासिक जगह है, बड़े धार्मिक गुरु, सामाजिक कार्यकर्ता, सांस्कृतिक शख्सियत
थोड़ा पीछे पीछे करो, पीछे करो, बाइक जा रहे हैं साइड वाले।
स्थान है, उनको परमिशन दिया गया था। ग्यारह तारीख को गौरव गोगोई जी जो यहाँ के एम पी हैं, वो भी मिले थे, उनको भी अनुमति दी गई थी। अचानक अचानक इक्कीस तारीख को हमें कहा जाता है कि हम नहीं आ सकते हैं। समिति पर, असम के मुख्यमंत्री पर दबाव है और हम सब जानते हैं असम के मुख्यमंत्री पर किसका दबाव होता है। ये एक ही कारण है, एक ही मकसद है, राहुल जी को जन्म स्थान जाने से रोका जा रहा है।
बात करने मिनिस्टर आए बात
इससे बड़ा अन्याय नहीं है।
देखिए, असम के लिए असम के लिए सर, एक सेकंड, असम के लिए बहुत दुर्भाग्य है कि असम में पहले दिन से ही राहुल जी महापुरुष श्रीमंत शंकरदेव के प्रति अपनी भक्ति बार बार वो व्यक्त कर रहे हैं। आज भी जब गुरुजन के जन्म स्थान बोर्डोवा थान में गुरु गुरु के प्रति जो उनकी भक्ति है, जो उनकी श्रद्धा है, वो ही दर्शाना वो चाहते हैं। लेकिन आज भी हमको वर्तमान के जो सर, भाजपा सरकार है, हमें अपनी भक्ति से रोक रहा है, हमें अपने भक्ति के रास्ते से, हमें अपने दर्शन के रास्ते से हमको रोक रहा है। इससे ना राहुल जी की भक्ति कम होने वाली है, ना भारत जोड़ो यात्रा की शक्ति कम होने वाली है। हमारी भक्ति पहले भी थी, आज भी है, सदैव रहेगी।
ब्रदर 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 भैया सैकिया जी,
राहुल जी, भगवान राम तो सबको साथ लेके चलने वाले थे।
सैकिया जी, सैकिया जी, रीजन क्या है?
थोड़ा नीचे, थोड़ा नीचे।
राहुल जी, भगवान राम तो अपने वनवास काल में सबको साथ लेकर चलते थे। राहुल जी, भगवान राम तो वनवास काल में सबको साथ लेकर चलते थे।
ये आप ये मेरा स्थानीय लोकसभा क्षेत्र है, बोर्डवा थान जहाँ पे जा रहे हैं वो भी मेरा स्थानीय लोकसभा क्षेत्र है। वहां पे मैं स्वयं गया था, दो दिन पहले मैं स्वयं गया। सत्राधिकार ने स्वयं कहा कि वो सुबह आ सकते हैं, राहुल जी आ सकते हैं, सत्राधिकार ने स्वयं कहा। लेकिन जब मुख्यमंत्री की तरफ से एक संवाद में बयान आया कि तीन बजे से पहले राहुल गांधी जी सत्र में नहीं जा सकते, उसके बाद सत्र के तरफ से उनका जो आवाज है, रुख है, पूरी तरीके से बदल गया है। वो साफ साफ पता चलता है कि किस प्रकार से दबाव आज भाजपा की राज्य सरकार और केंद्र सरकार हमारे गुरु के स्थान पे, बोर्डवा थान पे दे रहे हैं।
पुलिस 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 वाले भाई साहब, पुलिस वाले क्यों रोक रहे हो? पुलिस वाले रोकने का रीजन क्या है?
भैया आप इनको बताइए जरा।
पुलिस वाले रोकने का रीजन क्या है? पुलिस वाले भाई साहब, पुलिस वाले भाई साहब रोकने का रीजन क्या है?
आप पर कोई दबाव है क्या?
साहब कोई दबाव है आप पर?
कोई बोला है क्या?
आइए मत,
आपको कोई रोका जा रहा है क्या? फोन है क्या कोई?
अरे भैया भैया भाई भाई
यहीं पे, यहीं पे, यहीं पे।
लंबा तो जान के रखे हैं ताकि
सर, शंकर देव जी के बारे में कहा जाता है कि वो सभी धर्मों को समान मानते थे, सबको एक संदेश देते थे। क्या यहाँ से आप कोई संदेश देना चाहते हैं जनता को?
नहीं, इसीलिए हम इसीलिए हम वहां जाना चाहते हैं।
राहुल जी, अनुमति नहीं होगी तब भी जाएंगे?
फोर्सिबली तो नहीं करेंगे हम, फोर्सिबली कुछ नहीं करते हैं।
Dharna or something, you know, in protest, why you are not being allowed to even visit the temple?
Rahul ji, आज यात्रा चलेगी?
कहाँ है देखो, कहाँ पे आप देखो देखो देखो।
देखिए, बोर्डुआ थान में अभी भी लोग जा रहे हैं, सब लोग जा सकते हैं, बस राहुल जी को बाधा है। क्यों? वो तो शंकर देव जी के भक्त है, वो अपनी भक्ति वहां पे प्रदर्शन करना चाहते हैं, जो आदर्श है सभी सद्भावना का। तो सब सबको अनुमति है, बस इनको क्यों तीन बजे का दिया है? अगर आप जाना चाहें आप अभी जा सकते हैं, मैं जाना चाहूँ तो मैं जा सकता हूँ, मेरे पे तीन बजे का पाबंदी नहीं है, असम के नागरिकों पे तीन बजे का पाबंदी नहीं है। ये पूरा पाबंदी रिस्ट्रिक्शन सिर्फ राहुल जी पे है। ऐसा क्यों, क्या कारण?